हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को देख रहे हैं और पिछले वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व तक देख लिए थे, तो अब हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टीन से देखेंगे। चलिए देखते हैं। दिया हुआ है, कह रहा है if cos inverse x by three plus cos inverse y by two equal to में थीटा बाई टू, देन हमें पूछ रहा है यहाँ पे four x square minus twelve x y cos theta by two plus nine y square का वैल्यू क्या होगा। तो चलिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। तो कॉस इनवर्स एक्स और प्लस कॉस इनवर्स वाई का यहाँ फॉर्मूला लगाते हैं, तो हो जाएगा cos inverse x by three into y by two minus root under one minus x by three का होल स्क्वायर इंटू में root under one minus y by two का होल स्क्वायर। ठीक है, यहाँ cos inverse x plus cos inverse y का फॉर्मूला मैंने लगा दिया, cos inverse x y minus root under one minus x square into root under one minus y square और इक्वल टू में थीटा बाई टू। चलिए कॉस इनवर्स को उधर ले जाएंगे तो इधर हो जाएगा कॉस थीटा बाई टू और यहाँ पर देखिए ये आपका हो जाएगा एक्स वाई बाई में six minus root under one minus यहाँ पे क्या आ जाएगा एक्स स्क्वायर बाई नाइन और रूट अंडर यहाँ आ जाएगा one minus y square by four. हम लोग रूट वाले को उधर करते हैं और कॉस थीटा बाई टू को इधर लाते हैं, तो यहाँ हो जाएगा आपका x y by six minus cos theta by two और इधर हो जाएगा आपका root under one minus x square by nine, ठीक है, और इंटू में root under one minus y square by four. अब हम लोग दोनों तरफ स्क्वायरिंग करते हैं, लिखते हैं बाई स्क्वायरिंग। चलिए दोनों तरफ स्क्वायरिंग करेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ से स्क्वायरिंग करने से यहाँ पर हो जाएगा आपका x y by six minus cos theta by two का स्क्वायर और इधर रूट हट जाएगा, आपका हो जाएगा one minus x square by nine into में one minus y square by four. चलिए सिंप्लीफाई करते हैं, ए माइनस बी का होल स्क्वायर लगाएंगे तो हो जाएगा x square y square by में thirty six minus two x y by six cos theta by two और प्लस में cos square theta by two. और इधर देखिए आपका क्या हो जाएगा, यहाँ मल्टीप्लाई करो one minus y square by four minus x square by nine और प्लस का x square y square by में थर्टी सिक्स। तो ये देखो ये कट जाएगा। अब देखिए इसके बाद देखो मैं इन दोनों को इधर लेके आता हूँ, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, ये दोनों इधर आके प्लस के हो जाएंगे, ये दोनों हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर बाई नाइन और, और इसको मैं पहले लिख देता हूँ, ठीक है, इसे मैं काट दूंगा तो आ जाएगा माइनस का x y by three cos theta by two और प्लस में y square by four equal to one minus इसको क्या हो जाएगा cos square theta by two, ये प्लस वाला इधर आके माइनस का हो गया। अब देखिए मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं एलसीएम ले लेता हूँ, थर्टी सिक्स होगा, ठीक है, एलसीएम लेके ही वैल्यू पूछ रहा था वहाँ पे, तो इसमें से डिवाइड करेंगे तो फोर आएगा, फोर जाके एक्स स्क्वायर मल्टीप्लाई करेगा, फोर एक्स स्क्वायर। इसमें से डिवाइड करेंगे ट्वेल्व, ट्वेल्व जाके आपका ऊपर मल्टीप्लाई करेगा minus twelve x y cos theta by two और प्लस यहाँ पे आ जाएगा, इसमें से डिवाइड करेंगे नाइन, नाइन ऊपर जाके मल्टीप्लाई करेगा nine y square equal to one minus cos square theta by two. One minus cos square theta by two की बात करेंगे तो यहाँ पर हम one minus cos square theta by two का अगर हम साइन में चेंज करेंगे तो ये sine square theta by two हो जाएगा। अब देखिए मैं क्या करता हूँ, इसको उधर ले जाकर मल्टीप्लाई करूंगा तो four x square minus twelve x y cos theta by two plus nine y square equal to में thirty six sine square theta by two हो जाएगा। लेकिन ये वैल्यू में है नहीं कहीं, देख लीजिए thirty six sine square theta by two इसमें से कोई नहीं है। तो मैं यहाँ पे एक काम करता हूँ, मैं इसे एटीन इंटू में two sine square theta by नहीं टू लिख सकता हूँ, बिल्कुल लिख सकता हूँ। और हम लोग यहाँ two sine square theta by two को हम लोग फॉर्मूला लिख सकते हैं वन माइनस कॉस थीटा। तो अब यहाँ मल्टीप्लाई करोगे तो eighteen minus eighteen cos theta आ जाएगा इसका वैल्यू। तो यहाँ से ऑप्शन में कौन सा हो जाएगा आपका, सी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। समझ गए। अगला देखते हैं फोर्टीन नंबर क्वेश्चन।